एगाईज वेलकम बाक तो कैसे हैं आप लोग सब आज हम लोग बात करने वाले हैं सेकेंड कार्स के बारे में तो अभी जो है मैं जा रहा हूं आदी के घर और आदी के घर से हम लोग जा रहे हैं एक डिलर के पास सो बेसिकली प्लान यह है कि आदी इस प्लानिंग तो पिक अप सेकेंड हैं ग्रैंड विटारा जी हां दोस्तों ग्रैंड विटारा एक बहुत ही अच्छी गाड़ी है बहुत केपबल ऑफ रोडर भी है उसमें जो है फोर विल ड्राइब भी आपको है प्रॉपर फोर विल ड के फिर उसको जो हम लोग यूस करेंगे ट्रेल में तो यह हो जाएगा अदी की गाड़ी आदी की पर्चस से मुझे भी थोड़ा एक्प्रिमेंस आ जाएगा कि ग्रैंड विटारा कैसा है और अलसो सेकेंड गाडियों के बारे में भी थोड़ा इंफोरा इंफों मिल जाए यूज our जाएग 기म डिचरब को अड़ा सकत्राइब के प्रचस से प्रॉड़ा से करेंगा बराले जाएगा जाएगा लाएगा डिचरब करेंगाने इस का उन्यार जाएग, क्यों सब्सक्राइब करेंगा विठावा एंदेगा बाराइगा तुमिल मेंने इसांट ट्रियों प्रलोक पोलाओव स्टापब एनर्ट अर्टाइब त कर दो नहीं किसफ धिर प्रॉड आप प्रॉड एच्ट जो एस फिर नहीं कि अिर्टे में, तो एक उस्धाल्री विलिट है अड्रॉड एक हएच अच्छी से यपर तो कर लिए जीप पर न कर दो आहले ज़िए के प्रूना एक गाड़ाई तो सवर्दास पोगाई तो दो इज़ पर दोबात है तो अगए तो इंजिन पिंज न भी जो तारम रभ बोड़ा एव डिए जी इते कीछ बॉला कॉंडिशन न है अधर को हॉल्ड जी प्राव यह गड़ी अच्छी इतना सही नहीं लग रहा है एक तो स्टेरिंग बहुत हाड लग रहा है और क्लच सब कुछ हाड है गियर भी सही तरही किसी स्लॉट नहीं हो रहा है तो कंडिशन उतना कुछ खास नहीं है तो पनिएटीशण क्लिचाई आप गार no deal, no deal ... Cancell पहुत दुखी हुआ हुआ है हुआ है यह दृ अधि ताइ्म भी वेस्ट होगा है? ताइम का टाम वेस्ट होगया? मैंसला laws मैं सहला गांडर्स्रेक खेलनेए भाया and обс traumat culture strike? काउंटर स्रेख खिल मैं सुच्छा था आप अगर आप लोग जल्द बाजी बिल्कुल मत करना इंफाट और अपने साथ एक दोस्त को लेके जाना क्यूं पता है अथी कितने बार तुम बोले होगी कि देखते हैं देखते हैं मैं बोला नहीं आदी बिल्कुल नहीं बिल्कु कि देखते हैं तो वो दोनों रहने से वो अर्गुमेंट भी होता रहता है फिर आप समझ जाते हो कि नहीं यह यह फ्लॉज है अगर आप अक्यले जाते हो प्रोब्लम के आपको हमेसा इंप्रेसिव लगेगा क्यूंकि पता है जो कुछ-कुछ गाड़े हैं जो हेलो कार्स ह कि अजिधे हैं बाई चल ठोल्बटा है ले ले लें गे मैनिस कर लेंगे घशने हम लोग जो गाड़ी देखे उसने क्या कि उसने तरी चायर जो को चेंज कर दिया है तायर थो चोड़ों फिल्स मी चेंज कर आ राए बड़ा है इचा इंच का बड़ा है कि तरी कब से डाना पर क्या एफेक्ट है यह सब फोटो देख के नहीं पता जलता है जब चला है हम लोगों तो पता जे रहा है तो आपको लेना नीचे उसका मतलब ही वो क्या करेगा हमें साथ जुगारू काम करता रहे है इक्जाटली इते सारे तार कटे हुए जहां चोटा मोटा को तार कटा लेगा उसमें यह कर लगा अगर ऋद्र अगर उसको चनेक्ट रहेगा ने वह में से कोशस करेगा कि इसको पर्मनेंटली फिक्स करते तो जुगारू काम नहीं करते थे पहला चीज मुझे बुढ़ा लगा कि हम लोग गये हैं वा पे गाड़ी चेक करने के लिए निए अ तो वह है बात, यह सब चीज़े हैं आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है हम लोग यह माइंसेट बना के रखे हैं कि यह हंट फर ग्रांड विटारा एक दिन का गेम नहीं है राइट, इडिल टेक टाइम एडिल टेक टाइम एड़ एड़ गुड़ कार है, छे लाक, साथ लाक में वह बेच रहे हैं क्योंकि दिमेंड है, दिमेंड बहुत है गाडिया ही नहीं मार्केट में आप हम लोग बात करते हैं कि एक छोटा सा चेक्लिस्ट के बारे में कि जिसको आपको फॉलो करना है आपका पहले सबसे जो सुरू करेंगे कि आपका पहले रिकॉर्मेंट को सॉट लिस्ट कीजिए जैसे फॉर एग्जम्बल मैं जो है अभी मेरे पास निक्सों है अब जो मेरे रिकॉर्मेंट है मैं सोच रहा हूँ कि एक 4x4 गाड़ी कुछ खाली दूंगा जिसमें मुझे कुछ ट्रेल ड्राइव करना है कुछ पत्थर बत्थर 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 बत्लों आपको उसके लिए मुझे ढूंड़ना है जैसे मेरे करजिन है जो हरोगे जिनके पास एक स्यूवी है तो उन्होंने जब गाड़ी लिया तो उनको यह सोचता कि या सेवन सीटर है तो कभी भी फैमिली वाले आएंगे तो इजी रहेगा लेकिन दो साल में उनके घर में साइद एक बार रिलेटिब्स आये होंगे और उसी टाइम जो है साथ सीट जो यूज होता है बाकी हमेशा अगर देखोगे पिछले पांच साल में में पांच या छे बार या मैक्स तो मैक्स मतब काउंटेबल साथ आठ बार होगा जिसमें वो यू अगर दो दो लोग हो और एक किड है लेने के बाद आपको कोई फाइदा नहीं होगा तो एक स्टा पैसा पर एक करके कोई फाइदा नहीं है इसलिए आपके रिकॉर्मेंट को हमेशा ऐसे कैलकुलेट कीजिए कि आप 70-80% कहां पे चलाने वाले हो उस हिसाब से आपको जो हो गया फर्स पॉइंट बात है कि जो भी आप गाड़ी खरे तो आप यह देख लो कि आपके सिटी में जो सर्विस सेंटर अवलोबल रहला है जरूरी है जैसे इसुज फॉर एक्जमपल बहुत सरे सिटी में जो सर्विस सेंटर नहीं है जैसे बोवनेस्व में नहीं है कि आपकी जो सर्विस के लिए आपको दिक्कत होगा आपको कोई और सिटी को जाना पड़ेगा इसके साथ यह भी आयट कर दूँआ कि वैसे अब गाड़ियां मत खरीत हो जिस जो डिसकंटिनूट हो चुका है मतलब कंपनियां बंद हो चुका है जैसे अब आज की डिट प वो स्ट्रेस के लिए प्रिपार हो देन इडिज ओके जैसे मेरे दोस्ता अभी आदी इस थिंगिंग वाइदी ग्रांट विटार तो अगर देखो ग्रांट विटार बहुत पहले से डिसकंटिन हो चुका है लेकिन ही आज गोट दिस सोर्स जहां से उसको लगता है कि सारे क सारे पार्ट्स मिल जाएगा तो इसलिए इस एफोर्डिंग डाट रिस्क जितना ज्यादा मोडिफाइड होगा कार उतना इंपक्ट आ सकता है पर्फॉमंस में मतलब इंजिन के लाइफ में भी आ सकता है तो इसलिए जनरली मोडिफाइड कार्स को अवर्ड करना बेटर है और हमेशा कोसिस करो फर्स्ट ओनर अगर गाड़ी की मतलब है तो बेटर है जितने ओनर्स के पास वह पास होता है गाड़ी उतना बुरा मतलब देखो हो सकता है कि अच्छा मेंटेंड हो लेकिन जादद चांस यह रहता है कि मेंटेंटेंस अथीक नहीं रहता है जैसे क्या हो जाता है तो इसलिए जुगाड़ू टाइप रिपेर से हो जाता है जो फर्स्ट ओनर रहता है वो हमेंसा शोरूम पर फिक्स करता है प्रॉब्लम से फिर जैसे में क्या है ना महिंद्रा के भी है तो यह सब क्या करते हैं आपको सेकेनेट कार पर भी कुछ वारेंटी देत लेने से एक बड़ी एडवेंटेज है इसके साथ यह करूँगा कि आप अगर कोई क्लोज रिलेटिव से दोस्ते लेते उसमें भी एडवेंटेज है अगर दोस्त बहुत करीब दोस्ते और रिलेटिव से तो उसकेस पर क्या है वह आपको एक खराब गाड़ी बेचेंगे इसको फिक्स करना है जो भी है तो वह एक ख्राड़ी आपके पास रहेगा हमेंसा जैसे मैंने आपको बताया कर दोस्त के साथ जाना बहुत जरूरी है उसमें जो आपको मैंने बताया कि मतलब थोड़ा सा उपर नीचे रहता है आप हाँ बोलते हो ना बोलता है बोलता है न अगर बहुत जल्दी डिसिशन इमिरेटल ले जाए तो देखो बहुत साथ डिलर्स आपको बोलेगा रहे सार बहुत एंकोरी आ रहा ही है वह जो भी हो यार गाड़ी चाहें आप नहीं लो लेकिन जल्द बाजी में अगर आप पैसा दे दिये कमिट कर दे फिर उसके बाद प्रॉब्लम हो सकता तो वह बात बाकी कोई भी गाड़ी अप लेते हो एक अच्छी सी मेकनिक के पास इंस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है जैसे हम लोग कल सोचे की जीवी अगर कहीं पर ग्रेंट वेटर मिल ला तो उसको लेके हम लोग मारुती की सर्विस सेंटर पर इंस्पेक्ट करेंगे वह जरूरी है या फिर आपके पास अगर कोई अच्छे मेकनिक है तो उसको कुछ पैसा दीजिए थोड़ा टाइम चाहिए आपका दो गंटा या तीन गंटा है उसको लेके जाओ वह एंस्पेक्ट करने दो वह करने से आपको बेटर रहेगा और यह अच्छी बात किया है वह आपके तरफ से गया है तो आपके फेवर में ही बात करेगा तो वह है बात वह जरूरी है कि मेकनिक ले लो कि डेफिरिए हम लोग के कार चलाता है यह एंथुसीयास्ट है लेकिन हम लोग इंट उत्मा पता नहीं रहता है तो यह बड़ी चीज है अगर एक मेकानिक ले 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 तो बहुत बढ़िया रहेगा एक और चीज़ आपको हमें सध्यान में रखना है कि जब भी आप कार देखना चाहते हो तो हमें सा प्रिफर करो कि कार की जो पार्किंग है वहां जाके देखो मतलब अगर ओनर बोलता है कि वो ले के आएगा तो उसको बोलो नहीं है वांटे टो सी दी कार इन यूर प्रेस एंड हमें साथ सुबा जाने से पहला स्टार्ट बहुत कुछ काम करवा लेता है इसलिए सुबा कोशिस करो जाने के लिए यडि इणटर nos परकिंग में जाकर देखने साब को पता चलिएगा की कार बाहर पार्ट रहता है या फिर या फिर इंडियर पारकिंग है और पारकिंग में थोड़ा नजर करिए कि एनजिन लिखेज विकेज नहीं है मतलब जो बेशिक चीजच तो आस आप देख सकती वो होने से advantage है, तो उन्हों के साथ वो भी बात कीजिए कि कुछ accidental history है कि नहीं है, अगर वो बोलता है नहीं है, फिर भी आप लेके वो जब मेकानी के पास जाते हो, वो लोग समाझ जाते हैं कि इसमें accident हुआ है कि नहीं, तो वो जानना बहुत ज़रूरी है, documents proper होना बहुत ज़रूरी है, अगर कोई दूसरे state का गाड़ी है, आप make sure कर लो कि आपके पास NOC है, सब कुछ है, तो वो documents आपका verify करना बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे लोग घोटाला करते हैं, फिर आप लेके जाते हो, फिर आपके नम पर ownership transfer नहीं हो, पता है, बहुत सार tensions होता है, वो भी एक चीज़ है, आपको ध्यान में रखना है, जब आप कोई dealer के पास जाते हो, dealer जो है, आपको बहुत divert करता है, मतलब बहुत बाते बोलता रहता है, आपको चेक कर रहे होंगे, और वो बाते करता है, आप विल्कुल divert मत हो, उस पर ज्यादा फोकस मत करो, जितना देर भी महाँ पे हो, परफेक्टली सब कुछ जांच पता है, आपका लो, interior, exterior, engine bonnet खोल के देख लो, कि आपको कहीं rough patches, rough work हुआ है, वो सब देख लो, तो ये सब चीज़ें जो आपको ध्यान में रखना है, ये सब basic चीज़ें, जो कि आप ध्यान में रखके फिर से वीडियो डाला था, बिकास कल ही आप लोग वो ट्रेल किये थे, एक नया ट्रेल था, तो मैंने सुचा अप्लोड कर लेंगे, लेकिन मैंने देखा बहुत सरे लोग जो फिडबाइक देरें कि बुल है, लगा था, दो तीन वीडियो जो है, वो ही off-road चल रहा है, तो मतलब गुसा आओ के जैसे कमेंट देते हो नो, ऐसे वीडियो डालेगा तो मैं अंसब्सक्राइब कर दूगा, या थ्रिटन देने से मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि यार, I'll be very honest, I want कि ऐसी सब्सक्राइबर्स इस चानल के साथ जुड़े रहें, जो मेरे साथ ए यार, मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, similarly मेरे यह होगा कि मैं जो कंटेंट दे रहा हूँ, अगर आप उससे कनेक नहीं कर पाऊगे, and still आप सब्सक्राइब होके रहोगे, तो खले सब्सक्राइबर का नंबर बढ़ते रहेगा, लेकिन वीडियो का भी अप्रिशेट नहीं